क्या आप भी खीरे के छिलकों को फेंक देते हैं? तो रुकिए जनाब, आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप भी कभी भी खीरे के छिलकों को फेंकेंगे नहीं। तो हमारे साथ वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए देखें, आप फ़ायदे में ही रहेंगे। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जोहार। आज हम खीरे के छिलके से, जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना, आज हम खीरे के छिलके से बने हुए एक ऐसी एंटी एजिंग क्रीम या जेल की विधि आप सभी के साथ शेयर करने जा रहे हैं, जिसके एप्लीकेशन से आपकी त्वचा जवान, wrinkle free, tanning free, anti ageing, दाग धब्बे एवं मुहासों से फ्री हो जाएगी। इसका मतलब यह हुआ, इस क्रीम या जेल को किसी भी स्किन टोन वाले और कोई भी उम्र वाले यूज़ कर सकते हैं। हर उम्र के लिए ये फ़ायदेमंद है। इस all purpose anti ageing, anti wrinkle, anti tanning cream या जेल को बनाने के लिए एक साफ़ सुथरे मिक्सी जार में खीरे के छिलके को डाल लेंगे। यह खीरे का छिलका वह है जिसे हम अक्सर करके सलाद बनाने के लिए छीलने के बाद अनुपयोगी समझकर फेंक देते हैं। खीरे के छिलके को यूज़ करने से पहले यह सुनिश्चित कर लें कि खीरा कड़वा तो नहीं है। यदि है तो इसे बिल्कुल भी इस्तेमाल न करें। खीरे का कड़वा होना हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है तो हमारे स्किन के लिए लाभदायक कैसे हो सकता है? इसलिए कड़वे खीरे के छिलके को बिल्कुल भी इस्तेमाल न करें। मैं जो एक खीरे का छिलका यूज़ कर रही हूँ वह कड़वा नहीं है। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़े से पुदीने या मिंट की पत्तियाँ। पुदीने या मिंट की पत्तियों की खासियत के बारे में बता देती हूँ। पुदीने की पत्तियों का अर्क मुहासे के उपचार एवं रोकथाम के लिए उपयोगी होता है। पुदीने की पत्तियों में मौजूद मेंथोल एवं प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट त्वचा के लिए अद्भुत क्लींजर, टोनर, एस्ट्रिंजेंट एवं मॉइस्चराइजर का काम करते हैं। पुदीने की पत्तियाँ त्वचा को टोन करती हैं, शुष्क एवं खुजली वाली त्वचा को मुलायम बनाती है। सेंसिटिव स्किन के लिए आइडल है पुदीने की पत्तियाँ। इनॉल यदि देखा जाए तो पुदीने की पत्तियों को सभी प्रकार के स्किन टोन वाले उपयोग में ला सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच aloe vera gel. Aloe vera gel आप घर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चाहें तो मार्केट का भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए मैं आपको एलोवेरा जेल की खासियत बता देती हूँ। एलोवेरा एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट के रूप में काम करता है। यह त्वचा को सूरज से होने वाले ऑक्सीडेंटिव नुकसान से बचाता है। इसे लगाने से चेहरे को प्राकृतिक चमक मिलती है। इसके एंटीबैक्टीरियल गुण त्वचा को पिंपल एवं मुहासों से बचाते हैं। ग्लोइंग स्किन के लिए आप नियमित रूप से चेहरे पर एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयली स्किन के लिए एलोवेरा जेल काफ़ी मददगार होने के साथ साथ सेंसिटिव स्किन के लिए भी फ़ायदेमंद होते हैं। इन सबको मिक्सी जार में अच्छे से पीस लेंगे बिना पानी डाले। फिर छन्नी की सहायता से छानकर प्रेस करते हुए एक साफ़ सुथरे बाउल में रस को अलग कर लेंगे। आप देख सकते हैं बिना पानी डाले पीसे हुए खीरे का रस एक बाउल में अलग कर लिया है।
अब इस खीरे के रस वाले बाउल में ऐड करेंगे एक चम्मच एलोवेरा जेल। हमने टोटल तीन चम्मच एलोवेरा जेल यूज़ किया है। इसमें ऐड करेंगे एक विटामिन ई कैप्सूल। और आप तो जानते हैं कि विटामिन ई में एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं। इसके इस्तेमाल से हाइपर पिगमेंटेशन में कमी और त्वचा के स्वास्थ्य में सुधार होता है। यह त्वचा को प्रदूषण और सूरज से होने वाले नुकसान से बचाने में मदद कर सकता है, कोशिका वृद्धि को बढ़ावा दे सकता है, एंटी एजिंग का काम करता है और गर्मी में त्वचा की चिलचिलाहट को शांत करता है। स्किन के हाइड्रेशन को बढ़ाने और त्वचा की नमी को बरकरार रखने के लिए ग्लिसरीन की कुछ बूंदें अवश्य यूज़ करें। आप किसी भी कंपनी का ग्लिसरीन यूज़ कर सकते हैं। इन सबको साफ़ सुथरे स्पून की सहायता से पाँच से सात मिनट तक मिक्स करते रहें। इनको मिक्स करते करते मैं आप सभी को कुकुम्बर की खासियत के बारे में भी बता देती हूँ। कुकुम्बर में विटामिन ए, विटामिन सी एवं एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, जो स्किन को निखारते भी हैं, फ्रेश भी रखते हैं और टैनिंग जैसी दिक्कतों को भी दूर करने में काफ़ी असरदार होते हैं। साथ साथ आँखों एवं उसके नीचे पड़े काले घेरों को भी कम करने का काम करते हैं। कुकुम्बर या खीरे का उपयोग स्किन वाइटनिंग एवं स्किन ग्लो में होता है। उसके साथ साथ कुकुम्बर एक्ने एवं दाग धब्बों को भी कम करने में मददगार होता है। All purpose anti ageing, anti wrinkle, anti tanning aloe cucumber gel या क्रीम को बनाने के लिए मैंने जो भी प्रोडक्ट यूज़ किए हैं वो सभी स्किन टोन वाले यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद भी यदि आपको कोई भी प्रोडक्ट सूट ना करे तो उस पार्ट को स्किप कर सकते हैं। पाँच से सात मिनट तक मिक्स करने के बाद आप देखेंगे कि हमारा all purpose anti ageing, anti wrinkle, anti tanning aloe cucumber cream या जेल बनकर तैयार हो गया है।
All purpose anti ageing, anti wrinkle, anti tanning aloe cucumber gel या क्रीम को साफ़ सुथरे कंटेनर में ट्रांसफ़र करने के बाद फ्रिज में सात से दस दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, इसलिए कम क्वांटिटी में इसे बनाएं।
तो दोस्तों, आज के बाद कभी भी खीरे के छिलके को यूज़लेस सोच करके फेंकने के बजाय इस तरीके से anti ageing, anti wrinkle, anti tanning all purpose aloe cucumber gel बनाएं और अपने स्किन की रक्षा करें। इस all purpose aloe cucumber gel के लगातार इस्तेमाल से आप पाएंगे कि आपकी त्वचा पहले से अधिक जवान दिखने लगेगी, रिंकल्स भी समाप्त होने लगेंगे और आप बढ़ती उम्र को पीछे छोड़ देंगे। उसके साथ साथ आप पाएंगे कि आपकी त्वचा में पहले से दाग धब्बे कम हो जाएंगे, मुहासे भी कम हो जाएंगे और आप यंग दिखने लगेंगे। आज हमारे द्वारा शेयर किए गए कुकुम्बर के छिलके से anti ageing, anti wrinkle, anti tanning all purpose aloe cucumber gel या क्रीम की रेसिपी या विधि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इससे हमें प्रेरणा मिलती है कि हम आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियोस बनाएं। और यदि आप Beaut the hit channel में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो Beaut the hit channel को प्यार मोहब्बत के साथ सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशंस के साथ। हम मिलते हैं आपसे अपनी अगली रेसिपी या वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye, take care and love you all.